लीजिए सुनिए महापुरुषों की जीवनी पर आधारित प्रेमचंद के Qalam Talwar Aur त्याग संग्रह में से Rana Pratap की कहानी, मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज में। राजस्थान के इतिहास का एक एक पृष्ठ साहस, मर्दानगी और वीरोचित प्राणोत्सर्ग के कारनामों से जगमगा रहा है। बापा रावल, राणा सांगा और Rana Pratap ऐसे ऐसे उज्ज्वल नाम हैं कि यद्यपि काल के प्रखर प्रवाह ने उन्हें धो बहाने में कोई कसर नहीं उठा रखी, फिर भी अभी तक जीवित हैं और सदा जीते तथा चमकते रहेंगे। इनमें से किसी ने भी राज्यों की नींव नहीं डाली, बड़ी बड़ी विजयें नहीं प्राप्त की, नए राष्ट्र नहीं निर्माण किए, पर इन पूज्य पुरुषों के हृदयों में वो ज्वाला जल रही थी जिसे स्वदेश प्रेम कहते हैं। वो ये नहीं देख सकते थे कि कोई बाहरी आए और हमारे देश में हमारे बराबर का होकर रहे। उन्होंने मुसीबतें उठाईं, जानें गंवाईं, पर अपने देश पर कब्जा करने वालों के कदम उखाड़ने की चिंता में सदा जलते जुड़ते रहे। वो इस नरम विचार व मध्यम वृत्ति के समर्थक न थे कि मैं भी रहूं और तू भी रहे। उनके दावे ज्यादा मर्दानगी और बहादुरी के थे कि रहें तो हम रहें या हमारे जाति वाले, कोई दूसरी कौम हरगिज कदम न जमाने पाए। उनकी कार्यावली इस योग्य है कि हमारे धार्मिक साहित्य का अंग बने। इस समय हम केवल Rana Pratap का जीवन वृत्तांत पाठकों की भेंट करते हैं, जो जब तक जीवित रहा अकबरी दबदबे का सामना करता रहा। उस वक्त जब कोटा, जैसलमेर, अंबर, मारवाड़ सभी देशों के नरेश दरबार अकबरी की जय मनाने वाले या उसके आश्रित बन चुके थे, ये वीरत्व वन केसरी, ये अध्यवसाय नद का मगरमच्छ, ये दृढ़ता पथ का पथिक अकेले अपने दम पर उनकी सम्मिलित शक्ति का सामना करता रहा। पहाड़ों के दर्रों और पेड़ों के खोखलों में छिप छिप कर उस अनमोल हीरे को दुश्मन के हाथ में पड़ने से बचाता रहा जिसको जातीय स्वाधीनता कहते हैं। जब मरा तो उसके पास अपने वज्रघातनी तलवार और थोड़े से सच्चे साथियों के सिवा राजसिक वैभव का और कोई सामान न था। जितने मित्र और सहायक थे सब या तो सतधर्म का पालन करते हुए वीरगति प्राप्त कर चुके थे या अकबरी इकबाल का दम भरने लगे थे। पर यह अकिंचन मृत्यु उस सुनहरे सिंहासन पर तथा मित्र शुभ चिंतकों के उस जमघट में मरने से हजार दर्जे अच्छी है जो जाति की स्वाधीनता, आत्मा की दासता और देश के अपमान के बदले में मिले हों। प्रताप उदय सिंह का बेटा और शेरदिल दादा सांगा का पोता था। राणा सांगा और बाबर के संग्राम इतिहास के पृष्ठों पर अंकित हैं। यद्यपि राणा की पराजय हुई, पर स्वदेशी रक्षा में अपना रक्त बहाकर उसने सदा के लिए अपना नाम उज्ज्वल कर लिया।
उसका बेटा उदय सिंह बाप के वीरोचित गुणों का उत्तराधिकारी न था। कुछ दिनों तक तो वो चित्तौड़ को मुगलों के द्वारा पदाक्रांत होने से बचाता रहा, पर ज्यों ही अकबर के तेवर बदले देखे, शहर जगमल को सुपुर्द करके अरौली की पहाड़ियों में जा छिपा और वहाँ एक नए नगर की नींव डाली, जो आज तक उसके काल से उदयपुर मशहूर है। जगमल ने जिस वीरता से शत्रु का सामना किया, चित्तौड़ के सब वीर जिस तरह सिर हथेली पर रखकर दुश्मन को हटाने के लिए तैयार हुए, चित्तौड़ की सुकुमार ललनाओं ने अपने सतीत्व की रक्षा करने के लिए जिस दृढ़ता से अग्निकुंड में कूदकर जल मरने को श्रेयस्कर समझा, ये बातें आज सबकी जबान पर हैं और ऐतिहासिकों की लेखनियाँ उनकी चर्चा में सदा आनंद से थिरकती रहेंगी। उधर भगोड़ा उदय सिंह अपने पहाड़ी किले में अपने साथियों सहित जीवन बिताता रहा। महाराणा प्रताप ने इन्हीं पहाड़ियों के बीच प्राकृतिक दृश्यों से शिक्षा पाई। शेरों से मर्दानगी का तो पहाड़ों से अपने संकल्प पर अटल रहने का पाठ पढ़ा। पिता की मृत्यु होने तक स्वच्छंद विचरण और आखेट के सिवा उसे और कोई काम न था। हाँ, अपने राज्य की बर्बादी, अपने समकालीन हिंदू नरेशों की भीरुता, मुगल बादशाहों के दबदबे और मेवाड़ घराने के बहादुरी के कारनामों ने उसके आने वाले और उत्साह भरे हृदय को टहोके दे देकर उभार रखा था। पिता के निधन के बाद जब वो गद्दी पर बैठा तो गौरवमय मेवाड़ राज्य का अस्तित्व केवल नाम के लिए रह गया था। न कोई राजधानी थी, न सेना, न कोष। साथी सहायक बार बार हार खाते खाते और परेशानियाँ उठाते उठाते हिम्मत हार बैठे थे। प्रताप ने आते ही उनके दबे हुए हौसलों को उभारा, सुलगती आग को दहकाया और उन्हें चित्तौड़ की बर्बादी तथा रक्तपात का बदला लेने के लिए तैयार किया। उसका भाव भरा हृदय कब इस बात को सहन कर सकता था कि जो स्थान उसके कीर्तिशाली पूर्व पुरुषों का निवास स्थल रहा, जिसके दरो दीवार उनके रक्त से रंगे हैं और जिसकी रक्षा के लिए उन्होंने अपने प्राणों की बलि दी हो, वो दुश्मन के कब्जे में रहे और उनके बेअदब पैरों से रौंदा जाए। उसने अपने साथियों, सरदारों और आने वाली पीढ़ियों को कसम दिलाई कि जब तक चित्तौड़ पर तुम्हारा अधिकार न हो जाए तुम सुख विलास से दूर रहो। तुम क्या मुँह लेकर सोने चांदी के बर्तनों में खाओगे और मखमली गद्दों पर सोगे, जबकि तुम्हारे बाप दादों का देश शत्रुओं के अत्याचार से रोता चिल्लाता रहेगा। तुम क्या मुँह लेकर आगे नगाड़े बजाते और अपनी यानी सिसोदिया जाति का झंडा ऊँचा किए हुए निकलोगे, जबकि वह स्थल जहाँ तुम्हारे बाप दादों की नालें गड़ी हैं और जो उनके कीर्ति कलाओं का सजीव स्मारक है, शत्रु के पैरों से रौंदा जा रहा है। तुम क्षत्रिय हो, तुम्हारे खून में जोश है। तुम कसम खाओ कि जब तक चित्तौड़ पर अधिकार न कर लोगे, हरे पत्तों पर खाओगे, बोरिए पर सोगे और नगाड़ा सेना के पीछे रखोगे।
क्योंकि तुम मातम कर रहे हो और ये बातें तुमको सदा याद दिलाती रहेंगी कि तुमको एक बड़े जातीय कर्तव्य का पालन करना है। राणा जब तक जीवित रहा इन व्रतों का पालन करता रहा। उसके बाद उसके उत्तराधिकारी भी उनका पालन करते आए और अब तक ये रस्म चली आती है। अंतर ये है कि पहले इस रस्म का कुछ अर्थ था, अब वो बिल्कुल बेमानी हो गई है। विलासिता ने निकास की सूरतें निकाल ली हैं, तो भी जब सुनहरे बर्तनों में खाते हैं तो चंद पत्ते ऊपर से रख लेते हैं। मखमली गद्दों पर सोते हैं तो इधर उधर पयाल के टुकड़े फैला देते हैं। राणा ने इतने ही पर संतोष न किया। उसने उदयपुर को छोड़ा और कुंभलनेर को राजधानी बनाया। अनावश्यक और अनुचित खर्चे जो महज नाम और दिखावे के लिए किए जाते थे, बंद कर दिए। जागीरों का फिर से नई शर्तों के अनुसार वितरण किया। मेवाड़ का वो सारा हलका जहाँ शत्रु का प्रवेश संभव हो सकता था और पर्वत प्राचीर के बाहर था, सपाट मैदान बना दिया गया। कुएँ पटवा दिए गए और सारी आबादी पहाड़ों के अंदर बसा दी गई। सैकड़ों मील तक उजाड़ खंड हो गया और ये सब इसलिए कि अकबर इधर रुख करे तो उसे करबला के मैदान का सामना हो। उस उपजाऊ मैदान में अनाज के बदले लंबी लंबी घास लहराने लगी। बबूल के कांटों से रास्ते बंद हो गए और जंगली जानवरों ने उसे अपना घर बना लिया। परंतु अकबर भी राज्य विस्तार विद्या का आचार्य था। उसने राजपूतों की तलवार की काट देखी थी और खूब जानता था कि राजपूत जब अपनी जानें बेचते हैं तो सस्ती नहीं बेचते। इस शेर को छेड़ने से पहले उसने मारवाड़ के राजा मालदेव को मिलाया। आमेर का राजा भगवान दास और उसका बहादुर बेटा मान सिंह दोनों पहले ही अकबर के बेटे बन चुके थे। दूसरे राजाओं ने जब देखा कि ऐसे ऐसे प्रबल प्रतापी नरेश अपनी जान की खैर मना रहे हैं तो वो भी एक एक करके शुभ चिंतक बन गए। इनमें कोई राणा का मामू था तो कोई फूफा। यहाँ तक कि उसका चचेरा भाई सागर जी भी उससे विमुख होकर अकबर से आ मिला था। ऐसी अवस्था में कोई आश्चर्य नहीं कि जब राणा ने अपने विरुद्ध मुगल सेना की जगह अपनी ही जाति के सूरमाओं और घोड़सवारों को आते देखा हो, अपने ही भाइयों, अपने ही सगे संबंधियों को तलवार खींचकर सामने खड़ा पाया हो, तो उसकी तलवार एक क्षण के लिए रुक गई हो। तनिक देर के लिए वो खुद ठिठक गया हो और महाराज युधिष्ठिर की तरह पुकार उठा हो, क्या मैं अपने ही भाई बंदों से लड़ने के लिए आया हूँ? इसमें संदेह नहीं कि इन भाई बंदों से वो कितनी ही बार लड़ चुका था। राजस्थान का इतिहास ऐसे गृह युद्धों से भरा पड़ा है, पर ये लड़ाइयाँ उन्हें एक दूसरे से बिलग नहीं करती थीं। दिन भर एक दूसरे के खून में भाले भिगोने के बाद शाम को वो फिर मिल बैठते थे और परस्पर प्रेमालिंगन करते थे। पर आज राणा को ऐसा मालूम हुआ कि ये भाई बंद मुझसे सदा के लिए बिछुड़ गए हैं, क्योंकि वो सच्चे राजपूत नहीं रह गए।
उनकी बेटियाँ और बहनें अकबर के अंतःपुर में दाखिल हो गई हैं। अशोक, इन राजपूतों का राजपूती खून ऐसा ठंडा हो गया है। क्या राजपूती आन और जाति अभिमान इनमें नाम को भी बाकी नहीं? हा, अपनी मान प्रतिष्ठा की रक्षा का विचार क्या उनके मन से बिल्कुल ही उठ गया? शोक की उन्हीं राजपूत ललनाओं की बहनें जो चित्तौड़ के घेरे के समय अपने सतीत्व की रक्षा के लिए जौहर करके जल मरी थी, आज अकबर के पहलू में बैठी हैं और प्रसन्न हैं। उनके म्यान से तेगा क्यों नहीं निकल पड़ता? उनके कलेजे क्यों नहीं फट जाते? उनकी आँखों से खून क्यों नहीं टपक पड़ता? हा हंत, इक्ष्वाकु के वंश और पृथ्वीराज के कुल की ये दुर्दशा हो रही है। प्रताप ने उन राजाओं से जिन्होंने उनके विचार से राजपूतों को इतना जलील किया था, संबंध विच्छेद कर लिया। उनके साथ शादी ब्याह की तो बात ही क्या, खाना पीना तक उचित न समझा। जब तक मुगल राज्य बना रहा, उदयपुर के घराने ने केवल यही नहीं किया कि शाही खानदान से ही इस प्रकार का नाता न जोड़ा, बल्कि अंबर और मारवाड़ को भी बिरादरी से खारिज समझा दिया। उदयपुर यद्यपि अपनी नीत रीत को निभाते चलने के कारण विपद गर्त में गिरा और दूसरे राजघराने अपना बाना त्याग कर फलते फूलते रहे, पर सारे राजस्थान में ऐसा कोई कुल न था जिस पर उदयपुर का नैतिक रौब न छाया हो और जो उसके कुल गौरव को स्वीकार न करता हो। यहाँ तक कि जब महाराज जयसिंह और महाराज बख्त सिंह जैसे शक्तिशाली नरेशों ने उदयपुर से पवित्र बनाए जाने की प्रार्थना की और वो स्वीकृत न हुई, तो ये शर्त लगा दी गई कि उदयपुर राजकुल की लड़की चाहे जिस कुल में ब्याही जाए, सदा उसी की संतान गद्दी पर बैठेगी। काश राणा अपनी घृणा को अपने दिल ही तक रखता, जबान तक न आने देता तो बहुत सी विपत्तियों से बच जाता। पर उसका वीर हृदय दबना जानता ही न था। मानसिंह सोलापुर की मुहिम की ओर चला आ रहा था कि राणा से मिलने के लिए कुंभलमेर चला आया। राणा स्वयं उसकी अगवानी को गया और बड़े ठाठ से उसकी दावत की, पर जब खाने का समय आया तो कहला भेजा कि मेरे सिर में दर्द है। मानसिंह ताड़ गया कि इनको मेरे साथ बैठकर खाने में आपत्ति है। झल्ला कर उठ खड़ा हुआ और बोला, अगर मैंने तुम्हारा गर्व चूर्ण न कर दिया तो मानसिंह नाम नहीं। तब तक राणा भी वहाँ पहुँच गया था और बोला, जब तुम्हारा जी चाहे चले आना, मुझे हरदम तैयार पाओगे। मानसिंह ने आकर अकबर को उभारा। बारूद पर पलीता पहुँच गया। फौरन राणा पर हमला करने के लिए फौज तैयार करने का हुक्म हुआ। शाहजादा सलीम प्रधान सेनापति बनाए गए। मानसिंह और महावत खां उनके सलाहकार नियुक्त हुए। राणा भी अपने बाईस हजार शूरवीर और मृत्यु को खेल समझने वाले राजपूतों के साथ हल्दी घाटी के मैदान में पैर जमाए खड़ा था। ज्यों ही दोनों सेनाएँ आमने सामने हुई, प्रलय कांड उपस्थित हो गया। मानसिंह के साथियों के दिलों में अपने सरदार के अपमान की आग जल रही थी और वो उसका बदला लेना चाहते थे।
राणा के साथी भी ये दिखा देना चाहते थे कि अपनी स्वाधीनता हमें जान से भी अधिक प्यारी है। राणा ने बहुतेरा चाहा कि मान सिंह से मुठभेड़ हो जाए तो जरा दिल का हौसला निकल जाए, पर इस यत्न में उन्हें सफलता न हुई। हाँ, संयोगवश उनका घोड़ा सलीम के हाथी के सामने आ गया। फिर क्या था? राणा ने चट रिकाब पर पाँव रखकर भाला चलाया, जिसने महावत का काम तमाम कर दिया। चाहता था कि दूसरा तुला हुआ हाथ चलाकर अकबर का चिराग गुल कर दे कि हाथी भागा। शहजादी को खतरे में देख उसके सिपाही लपके और राणा को घेर लिया। राणा के राजपूतों ने देखा कि सरदार घिर गया तो उन्होंने भी जान तोड़कर हल्ला किया और उसे प्राण संकट से साफ़ निकाल लाए। फिर तो वो घमासान युद्ध हुआ कि खून की नदियाँ बह गईं। राणा जख्मों से चूर चूर हो रहा था। शरीर से रक्त के फुहारे छूट रहे थे, पर तेगा हाथ में लिए बिगड़े हुए शेर की तरह मैदान में डटा था। शत्रुदल उनके छत्र को देख देख कर उसी स्थान पर अपने पूरे बल से धावा करता, पर राणा ने पाँव आगे बढ़ाने के सिवाय पीछे हटाने का नाम भी न लिया। यहाँ तक कि तीन बार दुश्मनों की जद में आते आते बच गया, पर इस समय तक लड़ाई का रुख पलटने लगा। हृदय की वीरता और हिम्मत का जोश तोप, बंदूक, गोला, बारूद के सामने कब तक टिक सकता था। सरदार झाला ने जब ये रंग देखा तो चट छत्रवाहक के हाथ से छत्र छीन लिया और उसे हाथ में लिए एक चक्करदार स्थान को चला गया। शत्रु ने समझा कि राणा जा रहा है, उसके पीछे लपके। इधर राणा के साथियों ने मौका पाया तो उसे मैदान से साकुशल बचा ले गए। पर सरदार झाला ने अपने डेढ़ सौ साथियों सहित वीरगति प्राप्त की और स्वामी ऋण से उऋण हो गए। चौदह हज़ार बहादुर राजपूत हल्दी घाटी के मैदान को अपने खून से सींच गए, जिनमें पांच सौ से अधिक राजकुल के ही राजकुमार थे। मेवाड़ में जब इस पराजय की खबर पहुँची तो घर घर कोहराम मच गया। ऐसा कोई कुल न था जिसका एक न एक सपूत रणदेवी की बलि न हुआ हो। मेवाड़ का बच्चा बच्चा आज तक हल्दी घाटी के नाम पर गर्व करता है। भाट और कविश्वर गलियों और सड़कों पर हल्दी घाटी की घटना सुनाकर लोगों को रुलाते हैं और जब तक मेवाड़ का कोई कविश्वर ज़िंदा रहेगा और उसके हृदय स्पर्शी कवित्व की कदर करने वाले बाकी रहेंगे, तब तक हल्दी घाटी की याद हमेशा ताजी रहेगी। उधर राणा अपने स्वामी भक्त घोड़े चेतक पर सवार अकेला एकदम चल निकला। दो मुगल सरदारों ने उसे पहचान लिया और उनके पीछे घोड़े डाल दिए। अब आगे आगे जख्मी राणा बढ़ा जा रहा है, उसके पीछे पीछे दोनों सरदार घोड़ा दबाए बढ़े आते हैं। चेतक भी अपने मालिक की तरह जख्मों से चूर है। वो कितना ही ज़ोर मारता, कितना ही जी तोड़कर कदम उठाता, पर पीछा करने वाले निकट आते जा रहे हैं। अब उनके पांवों की चाप सुनाई देने लगी। अब वो पहुँच गए।
राणा तेगा सोत लेता है कि यकायक उसे कोई पीछे से ललकारता है। ओ नीले घोड़े के सवार, ओ नीले घोड़े के सवार। बोली और ध्वनि बिल्कुल मेवाड़ी है। राणा भौचक्का होकर पीछे देखता है तो उसका चचेरा भाई शक्त चला आ रहा है। शक्त प्रताप से नाराज़ होकर अकबर से जा मिला था और उस समय शहजादा सलीम के साथियों में था। पर अब उसने नीले घोड़े के सवार को जख्मों से चूर बिल्कुल अकेला मैदान से जाते हुए देखा तो बिरादराना खून जोश में आ गया। पुरानी शिकायतें और मैल दिल से बिल्कुल धुल गए और तुरंत पीछा करने वालों में जा मिला और अंत में उन्हें अपने भालों से धराशायी करता हुआ राणा तक पहुँच गया। उस समय अपने जीवन में पहली बार दोनों भाई बंधुत्व और अपने मन के सच्चे जोश से गले मिले। यहाँ स्वामी भक्त चेतक ने दम तोड़ दिया। शक्त ने अपना घोड़ा भाई के नजर किया। राणा ने जब चेतक की पीठ से जीन उतार कर उस नए घोड़े की पीठ पर रखा तो वो फूट फूट कर रो रहा था। उसे किसी सगे संबंधी के मर जाने का इतना दुख न हुआ था। क्या सिकंदर का घोड़ा बस फाला चेतक से अधिक स्वामी भक्त था? पर उसके स्वामी ने उसके नाम पर नगर बसा दिया था। राणा का ये विपद काल था। उसने केवल आँसू बहाकर ही संतोष किया। आज उस स्थान पर एक टूटा फूटा चबूतरा दिखाई देता है, जो चेतक के स्वामी पर प्राण निछावर कर देने का साक्षी है। शाहजादा सलीम विजय दुदुम्भी बचाता हुआ पहाड़ियों से निकला। उस समय तक बरसात का मौसम शुरू हो गया था और चूँकि जलवायु के विचार से ये काल उन पहाड़ियों में बड़े कष्ट का होता है, इसलिए राणा को तीन चार महीने इत्मीनान रहा। पर बसंत काल आते ही शत्रु सेना ने फिर धावा किया। महावत खां उदयपुर पर हुकूमत कर ही रहा था। कोका शहबाज खां ने कुंभलमेर को घेर लिया। राणा और उसके साथियों ने यहाँ भी खूब वीरता दिखाई, पर किसी घर के भेदी ने जो अकबर से मिला हुआ था, किले के भीतर कुएँ में जहर मिला दिया और राणा को वहाँ से निकल जाने के सिवा और कोई रास्ता न दिखाई दिया। फिर भी उसके एक सरदार ने, जिसका नाम भानु था, मरते दम तक किले को दुश्मनों से बचाए रखा। उसके वीर गति प्राप्त कर लेने के बाद इस किले पर भी अकबरी झंडा फहराने लगा। कुंभलमेर पर कब्जा कर लेने के बाद राजा मान सिंह ने धर्मेती और गोगंडा के किलों को जा घेरा। अब्दुल्ला नाम के एक और सरदार ने दक्षिण दिशा से चढ़ाई की। फरीद खान ने छप्पन पर हमला किया। इस प्रकार चारों ओर से घिरकर प्रताप के लिए अकबर की अधीनता स्वीकार कर लेने के सिवा और कोई रास्ता न रहा। पर वो शेर दिल राजपूत उसी दमखम, उसी हिम्मत व हौसले और उसी दृढ़ता के साथ शत्रु का सामना करता रहा। कभी अंधेरी रात में जब शाही फौज बेखबर सोती होती, वो अचानक अपनी घात की जगह से निकल पड़ता, इशारों से अपने साथियों को इकट्ठा कर लेता और जो शाही फौज करीब होती उसी पर चढ़ दौड़ता।
फरीद खां तो जो राणा को गिरफ़्तार करने के लिए जंजीर बनवाए बैठा था, उसने ऐसी चतुराई से एक दुर्गम घाटी में जा घेरा कि उसकी सेना का एक भी आदमी जीवित न गया। आखिर शाही फौज भी इस ढंग की लड़ाई से ऊब गई। मैदानों के लड़ने वाले मुगल पहाड़ों में लड़ना क्या जाने। उस पर से जब वर्षा आरंभ हो जाती तो चौतरफा महामारी फैल जाती। ये बरसात के दिन प्रताप के लिए जरा दम लेने के दिन थे। इसी तरह कई बरस बीत गए। प्रताप के साथियों में से कुछ ने तो लड़कर वीर गति प्राप्त की, कुछ यों ही मर खप गए, कुछ जो जरा बोदे थे इधर उधर दबक रहे, रसद और खुराक के लाले पड़ गए। प्रताप को सदा ये खटका लगा रहता कि कहीं मेरे लड़के बाले शत्रु के पंजे में न फंस जाए। एक बार वहाँ के जंगली भीलों ने उनको शाही फौज से बचाया और एक टोकरे में रख जावरा की खानों में छिपा दिया, जहाँ वो उनकी सब प्रकार रक्षा और देखभाल करते रहे। वो बल्ले और जंजीरें अभी तक मौजूद हैं, जिनमें ये टोकरे लटका दिए जाते थे, जिसमें हिंसक जंतुओं से बच्चों को डर न रहे। ऐसे ऐसे कष्ट कठिनाइयाँ झेलने पर भी प्रताप का अटल निश्चय तनिक भी न हिला। वो अब भी किसी गुफा में अपने मुट्ठी भर आखिरी दम तक साथ देने वाले और सब प्रकार का अनुभव रखने वाले साथियों के बीच उसी आन बान के साथ बैठता जैसे राज सिंहासन पर बैठता था। उनके साथ उसी राजसी ढंग से बर्ताव करता, ज्योनार के समय खास खास आदमियों को दौने प्रदान करता। यद्यपि ये दौने महज जंगली फलों के होते थे, परंतु पाने वाले उन्हें बड़े आदर सम्मान के साथ लेते, माथे चढ़ाते और प्रसादवत भोजन करते थे। इसी वज्र सी दृढ़ता ने राणा को राजस्थान के संपूर्ण राजाओं की निगाह में हीरो, आदर्श वीर बना दिया। जो लोग अकबर के दरबारी बन गए थे, वो भी अब राणा के नाम पर गर्व करने लगे। अकबर, जो प्रकृति के दरबार से वीरता और मर्दानगी लेकर आया था और बहादुर दुश्मन की कद्र करना जानता था, खुद भी अपने सरदारों से प्रताप की वीरता और साहस की सराहना करता। दरबार के कवि राणा की बड़ाई में पद्य रचने लगे। अब्दुल रहीम खान खाना ने, जो हिंदी भाषा में बड़ी सुंदर कविता करते थे, मेवाड़ी भाषा में राणा की वीरता का बखान किया। वाह, कैसे गुणज्ञ और उदार हृदय लोग थे कि शत्रु की वीरता को सराह कर उसका दिल बढ़ाते और हौसले उभारते थे। पर कभी कभी ऐसे भी अवसर आ जाते कि अपने कुटुंबियों, प्यारे बच्चों के कष्ट उससे न देखे जाते। उस समय उसका दिल बैठ जाता और अपने हाथ छाती में छुरी भोंक लेने को जी चाहता। शाही फौज ऐसी घात में लगी रहती कि पका हुआ खाना खाने की नौबत न आती। भोजन के लिए हाथ मुँह धो रहे हैं कि जासूस ने खबर दी, शाही फौज आ गई और तुरंत सब छोड़ छाड़ भागे।
एक दिन राणा एक पहाड़ी दर्रे में लेटा हुआ था। रानी और उसकी पुत्रवधू कंदमूल की रोटियाँ पका रही थी। बच्चे खाना पाने की खुशी में इधर उधर कुलेलें करते फिरते थे। आज पाँच फाके गुजर चुके थे। राणा न जाने किस विचार सागर में डूबता उतराता बच्चों की चेष्टाओं को निराशा भरी आँखों से देख रहा था। हा, ये वो बच्चे हैं जिनको मखमली गद्दों पर नींद न आती थी, जो दुनिया की नियामतों की ओर आँख उठा उठा कर न देखते थे, जिनको अपने बेगाने सभी गोद की जगह सिर आँखों पर बिठाते थे। आज उनकी ये हालत है कि कोई बात नहीं पूछता, न कपड़े हैं न लत्ते, कंदमूल की रोटियों की आशा पर मगन हो रहे हैं और उछल कूद रहे हैं। वो इन्हीं दिल बैठा देने वाले विचारों में डूबा हुआ था कि अचानक अपनी प्यारी बेटी की ज़ोर की चीख ने उसे चौंका दिया। देखता है तो एक जंगली बिल्ली उसके हाथ से रोटी छीने लिए जा रही है और वो बेचारी बड़े करुण स्वर में रो रही है। हाय, बेचारी क्यों न रोए? आज पाँच फांकों के बाद आधी रोटी मिली थी, फिर नहीं मालूम कै कड़ा के गुजरेंगे। ये देखकर राणा की आँखों में आँसू उमड़ आए। उसने अपने जवान बेटों को रंगभूमि में अपनी आँखों से दम तोड़ते देखा था, पर कभी उसका हृदय कातर न हुआ था, कभी आँखों में आँसू न आए थे। मरना मारना तो राजपूत का धर्म है, इस पर कोई राजपूत क्यों आँसू बहाए? पर आज इस बालिका के विलाप ने उसे विवश कर दिया। आज क्षण भर के लिए उसकी दृढ़ता के पांव डिग गए। कुछ क्षण के लिए मानव प्रकृति ने व्यक्तिक विशेषत्व को पराजित कर दिया। सहृदय व्यक्ति जितने ही शूर और साहसी होते हैं, उतने ही कोमल चित्त भी होते हैं। नेपोलियन बोनापार्ट ने हजारों आदमियों को मरते देखा था और हजारों को अपने ही हाथों खाक पर सुला दिया था, पर एक भूखे दुबले कमजोर कुत्ते को अपने मालिक की लाश के इधर उधर मंडलाते देख उसकी आँखों से अश्रुधारा उमड़ पड़ी थी। राणा ने लड़की को गोद में ले लिया और बोला, धिक्कार है मुझको कि केवल नाम के राजत्व के लिए अपने प्यारे बच्चों को इतने क्लेश दे रहा हूँ। उसी समय अकबर के पास पत्र भेजा कि अब कष्ट सहे नहीं जाते, मेरी दशा पर कुछ दया कीजिए। अकबर के पास ये संदेशा पहुँचा तो मानो कोई अप्रत्याशित वस्तु मिल गई। खुशी के मारे फूला न समाया। राणा का पत्र दरबारियों को सगर्व दिखाने लगा। मगर दरबार में अगुणज्ञ लोग बहुत कम होंगे जिन्होंने राणा की अधीनता के समाचार को प्रसन्नता के साथ सुना हो। राजे महाराजे यद्यपि अकबर की दरबारदारी करते थे, पर स्वजाति के अभिमान के नाते सबके हृदय में राणा के लिए सम्मान का भाव था। उनको इस बात का गर्व था कि यद्यपि हम पराधीन हो गए हैं, पर हमारा एक भाई अभी तक स्वाधीन राजत्व का डंका बजा रहा है। और क्या आश्चर्य कि कभी कभी अपने दिलों में इतने सहज में वश्यता स्वीकार कर लेने पर लज्जा भी अनुभव करते हों। इनमें बीकानेर नरेश का छोटा भाई पृथ्वी सिंह भी था, जो बड़ा तलवार का धनी और शूरवीर था। राणा के प्रति उसके हृदय में सच्ची श्रद्धा उत्पन्न हो गई थी।
उसने जो ये खबर सुनी तो विश्वास न हुआ, पर राणा की लिखावट देखी तो दिल को गहरी चोट पहुँची। खान खाना की तरह वो भी न केवल तलवार का धनी था, बल्कि सहृदय कवि भी था और वीर रस के छंद रचा करता था। उसने अकबर से राणा के पास पत्र भेजने की अनुमति प्राप्त कर ली। इस बहाने से कि मैं उसके अधीनता स्वीकार के समाचार की प्रामाणिकता की जाँच करूँगा। पर उस पत्र में उसने अपना हृदय निकालकर रख दिया। ऐसे ऐसे वीर रस भरे, ओजस्वी और उत्साहवर्धक पद्य लिखे कि राणा के दिल पर वीर विरुदावली का काम कर गए। उसके दबे हुए हौसलों ने फिर सिर उभारा। आज़ादी का जोश फिर मचल उठा और अधीनता स्वीकार का विचार कपूर की तरह मन से उड़ गया। पर अब की बार उसके विचारों ने कुछ और ही रूप ग्रहण किया। बार बार की हार और विफलता ने उस पर साबित कर दिया कि इन्हें गिने साथियों और पुराने जंग खाए हथियारों से अकबरी प्रताप के प्रवाह को रोकना अति कठिन ही नहीं, किंतु असंभव है। अतः क्यों न उस देश को जहाँ से स्वाधीनता सदा के लिए चली गई, अंतिम नमस्कार करके किसी ऐसे स्थान पर सिसोदिया कुल का केसरिया झंडा गाड़ा जाए, जहाँ उसके झुकने का कोई डर ही न हो। बहुत बहस मुबाहसे के बाद ये सलाह तय पाई कि सिंधु नदी के तट पर, जहाँ पहुँचने में शत्रु को एक रेगिस्तान पार करना पड़ेगा, नया राज्य स्थापित किया जाए। कैसा विशाल हृदय और कितनी ऊँची हिम्मत थी कि इतनी पराजयों के बाद भी ऐसे ऊँचे इरादे दिल में पैदा होते थे। ये विचार पक्का करके राणा अपने कुटुंबी और बचे खुचे साथियों को लेकर इस नई मुहिम पर चल खड़ा हुआ और अरावली के पश्चिम अंचल को पार करता हुआ मरुभूमि के किनारे तक जा पहुँचा। पर इस बीच एक ऐसी शुभ घटना घटित हुई जिसने उसका विचार बदल दिया और उसे अपनी प्रिय जन्मभूमि को लौट आने की प्रेरणा की। राजस्थान का इतिहास केवल प्राणोत्सर्ग और लोकोत्तर वीरता की कथाओं से ही नहीं भरा हुआ है। स्वामी भक्ति और वफादारी के सतत स्मरणीय और गर्व करने योग्य दृष्टांत भी उसमें उसी तरह भरे पड़े हैं। भामा शाह ने, जिसके पुरखे चित्तौड़ राज्य के मंत्री रहे, जब अपने मालिक को देश त्याग करते हुए देखा तो नमक ख्वारी का जोश उमड़ आया। हाथ बांधकर राणा की सेवा में उपस्थित हुआ और बोला, महाराज, मैंने अनेक पीढ़ियों से आपका नमक खाया है। मेरी जमा जथा जो कुछ है, आप ही की दी हुई है। मेरी देह भी आप ही की पाली पोसी हुई है। क्या मेरे जीते जी आपके प्यारे देश को आप सदा के लिए त्याग देंगे? ये कहकर उस वफादारी के पुतले ने अपने खजाने की कुंजी राणा के चरणों पर रख दी। कहते हैं कि उस खजाने में इतनी दौलत थी कि उससे पच्चीस हज़ार आदमी बारह साल तक अच्छी तरह गुजर कर सकते थे। उचित है कि आज जहाँ Rana Pratap के नाम पर श्रद्धा के हार चढ़ाए जाएँ, वहाँ भामाशाह के नाम पर भी दो चार फूल बिखेर दिए जाएँ।
कुछ तो इस प्रचुर धनराशि की प्राप्ति और कुछ पृथ्वी सिंह की वीर भाव भरी कविता ने राणा के डगमगाते हुए मन को फिर से दृढ़ कर दिया। उसने अपने साथियों को जो इधर उधर बिखर गए थे झटपट फिर जमा कर लिया। शत्रु तो निश्चिंत बैठे थे कि अब ये बला अरावली के उस पार रेगिस्तान से सर मार रही होगी कि राणा अपने दल के साथ शेर की तरह टूट पड़ा और कोका शहबाज खां को, जो दोयर में सेना लिए निश्चिंत पड़ा था, जा घेरा। दम के दम में सारी सेना धराशायी बना दी गई। अभी शत्रु पक्ष पूरी तरह सजग न होने पाया था कि राणा कुंभलमेर पर जा डटा और अब्दुल्ला तथा उसकी सेना को तलवार के घाट उतार दिया। जब तक बादशाही दरबार तक खबर पहुँचे पहुँचे, राणा का केसरिया झंडा दूर किलों पर लहरा रहा था। साल भर भी न गुजरा था कि उसने अपने हाथ से गया हुआ राज्य लौटा लिया। केवल चित्तौड़, अजमेर और गढ़मंडल पर कब्जा न हो सका। इसी हल्ले में उसने मान सिंह का भी थोड़ा मान मर्दन कर दिया। अकबर पर चढ़ दौड़ा और वहाँ की मशहूर मंडी भालमपुरा को लूट लिया। मन में प्रश्न उठता है कि अकबर ने राणा को क्यों इत्मीनान से बैठने दिया? उसकी शक्ति अब पहले से बहुत अधिक हो गई थी। उसके साम्राज्य की सीमाएँ दिन दिन अधिक विस्तृत होती जाती थी। जिधर रुख करता, उधर ही विजय हाथ बांधे खड़ी रहती। सरदारों में एक से एक प्रौढ़ अनुभव वाले रणकुशल योद्धा विद्यमान थे। ऐसी अवस्था में वो राणा की इन ज्यादतियों को क्यों चुपचाप देखता रहा? शायद इसका कारण ये हो कि वो उन दिनों दूसरे देश जीतने में उलझा हुआ था, या ये कि अपने दरबार को राणा से सहानुभूति रखने वाला पाकर उसे फिर छेड़ने की हिम्मत न हुई हो। जो हो, उसने निश्चय कर लिया कि राणा को उन पहाड़ियों में चुपचाप पड़ा रहने दिया जाए, पर साथ ही निगाह रखी कि वो मैदान की ओर न बढ़ सके। राणा की जगह कोई और आदमी होता तो इस शांति और आराम को हजार गनीमत समझता और इतने कष्ट झेलने के बाद इस विश्रांति लाभ को ईश्वरीय सहायता समझता। पर महत्वाकांक्षी राणा को चैन कहा। जब तक वो अकबर से लोहा ले रहा था, जब तक अकबर की सेना उसकी खोज में जंगल पहाड़ से सिर टकराती फिरती थी, तब तक राणा के हृदय को संतोष था। जब तक ये चिंता अकबर के प्राणों को जला रही थी, तब तक राणा के दिल में ठंडक थी। वो सच्चा राजपूत था। शत्रु के क्रोध, कोप, घृणा, यहाँ तक तिरस्कार भाव को भी सहन कर सकता था, पर उसका दिल भी इसको बर्दाश्त न कर सकता था कि कोई उसे दया दृष्टि से देखे या उस पर तरस खाए। उसका स्वाभिमानी हृदय कभी इसे सहन न कर सकता था। जो हृदय अपनी जाति की स्वाधीनता पर बिका हो, उसे एक पहाड़ी में बंद रहकर राज्य करने से क्या संतोष हो सकता था? वो कभी कभी पहाड़ियों से बाहर निकलकर उदयपुर और चित्तौड़ की ओर आकांक्षा भरी दृष्टि से देखता कि हाय, अब ये फिर मेरे अधिकार में न आएँगे। क्या ये पहाड़ियाँ ही मेरी आशाओं की सीमा है? अक्सर वो अकेले और पैदल ही चल देता और पहाड़ के दर्रों में घंटों बैठकर सोचा करता।
उसके हृदय में उस समय स्वाधीनता की उमंग का समुद्र ठाठे मारने लगता, आँखें सुर्ख हो जाती, रगें फड़कने लगती। कल्पना की दृष्टि से वो शत्रु को आते देखता और फिर अपना तेखा संभाल कर लड़ने को तैयार हो जाता। हाँ, मैं बापा रावल का वंशधर हूँ। राणा सांगा मेरा दादा था, मैं उसका पोता हूँ। वीर जगमल मेरा एक सरदार था। देखो तो मैं ये केसरिया झंडा कहाँ कहाँ गाड़ता हूँ। पृथ्वीराज के सिंहासन पर न गाड़ूं तो मेरा जीना अकारत है। ये विचार, ये मंसूबे, ये जोश आज़ादी, ये अंतर्ज्वार सदा उसके प्राणों को जलाती रही। और अंत में इसी अंतर की आग ने उसे समय से पहले ही मृत्युशैया पर सुला दिया। उसके गेणे जैसे बलिष्ठ अंग प्रत्यंग और सिंह का सा निडर हृदय भी इस अग्नि की जलन को अधिक दिन सह न सके। अंतिम क्षण तक देश और जाति की स्वाधीनता का ध्यान उसे बना रहा। उसके सरदार, जिन्होंने उसके साथ बहुत से अच्छे बुरे दिन देखे थे, उसकी चारपाई के इर्द गिर्द शोक में डूबे और आँखों में आँसू भरे खड़े थे। राणा की टकटकी दीवार की ओर लगी हुई थी और कोई ख्याल उसे बेचैन करता हुआ मालूम होता था। एक सरदार ने कहा, महाराज राम नाम लीजिए। राणा ने मृत्यु यंत्रणा से कराह कर कहा, मेरी आत्मा को तब चैन होगा कि तुम लोग अपनी अपनी तलवारें हाथ में लेकर कसम खाओ कि हमारा ये प्यारा देश तुर्कों के कब्जे में न जाएगा। तुम्हारी रगों में जब तक एक बूंद भी रक्त रहेगा, तुम उसे तुर्कों से बचाते रहोगे। और बेटा अमर सिंह, तुमसे विशेष विनती है कि अपने बाप दादों के नाम पर धब्बा न लगाना और स्वाधीनता को सदा प्राण से अधिक प्रिय मानते रहना। मुझे डर है कि कहीं विलासिता और सुख की कामना तुम्हारे हृदयों को अपने वश में न कर ले और तुम मेवाड़ की उस स्वाधीनता को हाथ से खो दो, जिसके लिए मेवाड़ के वीरों ने अपना रक्त बहाया है। संपूर्ण उपस्थित सरदारों ने एक स्वर से शपथ की कि जब तक हमारे दम में दम है, हम मेवाड़ की स्वाधीनता को कुदृष्टि से बचाते रहेंगे। प्रताप को इत्मीनान हो गया और सरदारों को रोता बिलखता छोड़ उसकी आत्मा ने पार्थिव चोले को त्याग दिया। मानो मौत ने उसे अपने सरदारों से ये कसम लेने की मोहलत दे रखी थी। इस प्रकार उस सिंह विक्रम राजपूत के जीवन का अवसान हुआ, जिसकी विजयों की गाथाएँ और विपता की कहानियाँ मेवाड़ के बच्चे बच्चे की जबान पर है, जो इस योग्य है कि उसके नाम के मंदिर गाँव गाँव नगर नगर में निर्माण किए जाएँ और उनमें स्वाधीनता देवी की प्रतिष्ठा तथा पूजा की जाए। लोग जब उन मंदिरों में जाएँ तो स्वाधीनता का नाम लेते हुए जाएँ और इस राजपूत की जीवन कथा से सच्ची आज़ादी का सबक सीखें। अभी आप सुन रहे थे महापुरुषों की जीवनी पर आधारित प्रेमचंद के Qalam Talwar Aur त्याग संग्रह में से Rana Pratap की कहानी, मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज़ में।